चलिए बप्पा का हो गया आगमन तो इस खुशी के अवसर पर तो उनकी फेवरेट रेसिपी तो बनती है। उनकी फेवरेट रेसिपी है बेसन के लड्डू। तो चलिए इसे बन, फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। आप सभी को गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो सबसे पहले हम बेसन को ना इस छान लेंगे। तो मैंने ये इस मेज़रमेंट से एक कटोरी बेसन लिया है। बेसन के छानने से ना जो बेसन में गुठलियाँ आती है ना वो बिल्कुल अच्छी तरीके से निकल जाती है और फिर बेसन बिल्कुल अच्छा हो जाता है। इसी तरीके से मैं दूसरा भी कटोरी बेसन ले लूँगी। दो ही कटोरी में इतने मज़ेदार लड्डू बनकर तैयार हो जाएँगे ना कि आप घर में बाज़ार जैसा लड्डू घर पर बना सकते हैं और आपको यकीन ही नहीं होगा। तो देखिए, बेसन अच्छी तरीके से छन चुका है तो अब कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में डालेंगे शुद्ध देसी घी। ये घर का देसी घी बना है तो मैं एक बड़ा चम्मच देसी घी ले रही हूँ और जो बेसन छाना था ना उसे डालकर अच्छी तरीके से सभी को देसी घी में मीडियम आंच पे ही भूनेंगे। गैस का फ्लेम जब भी बेसन के लड्डू बनाए ना तो गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे और धीमी धीमी आंच में जब बेसन के ल, और घी को अच्छी तरीके से मिलाएँगे ना तो ये देखिए जैसे जैसे बेसन में घी मिल रहा है ना तो ये कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। और जब ये अच्छी तरीके से भुनता जाएगा ना तो बेसन हमारा ढीला होता जाएगा और बिल्कुल स्मूथ। और जैसे जैसे हम करछी को चलाते रहेंगे ना बेसन हमारा ढीला होता रहेगा और इतना सॉफ्ट होता जाएगा कि बस इसी स्टेज से हमें जो है बेसन को हिलाते रहना है। इसे 15 से 20 मिनट लगेंगे और जैसे जैसे हमारा बेसन देखिए पहले तो गाढ़ा है और मैं हल्के हल्के हाथ से इसे भूनती जा रही हूँ ना तो ये ढीला होता जा रहा है। इसे भूनने में थोड़ा हाथ तो दर्द होगा, पर जो घर के लड्डू का स्वाद आएगा ना, बस हमारे स्वाद के लिए तो फिर इतनी मेहनत तो बनती ही है। तो देखिए जैसे जैसे बेसन भूनता जा रहा है ना, देखिए बेसन का जो टेक्सचर है ना बिल्कुल हल्का होता जा रहा है और जो हम ये चला रहे हैं ना तो बिल्कुल सॉफ्ट ढीला ढीला होता जा रहा है। इसी तरह से कंटिन्यू मैं इसे भूनती जाऊंगी और लास्ट स्टेज तक लास्ट स्टेज तक मैं बेसन को ना इसी तरीके से भूनती जाऊंगी। जैसे जैसे बेसन भूनेगा आप इसकी स्टेज देखते ही जा रहे हैं कितना ही ढीला होता है एकदम स्मूथ हो जाएगा। तो इस स्टेज तक हमें भूनना है। अब जब तक इसका कलर और टेक्सचर देखिए बिल्कुल इस तरीके से ना दिखे ना, तब तक हमें बेसन को कंटिन्यू भूनते जाएंगे। और घर के शुद्ध देसी घी का बेसन के लड्डू अगर मिल जाए गणेश चतुर्थी वैसे ही है तो मैं ये अपने गणपति बप्पा के लिए बना रही हूँ तो इतनी मेहनत तो उनके लिए मेरे लिए बनती ही है। अब जब इस तरीके का हो जाए ना कलर तो हमारे लड्डू बुन चुके हैं तो मैं इस तरीके की थाली में सभी को निकाल दूँगी और इसे ठंडा होने तक रखूँगी। पाँच से सात मिनट में बहुत अच्छी तरीके से ठंडा हो जाएगा। देखिए जब मैं इसे छू कर देख रही हूँ ना तो मतलब हाथ से ये लग रहा है कि हाँ बिल्कुल ठंडा हो चुका है। देखिए तो अब इसमें इस मेजरमेंट से मैं एक कटोरी भूरा डालूँगी। आपके पास भूरा ना हो तो पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हैं। इसे अच्छी तरीके से मैं अभी स्पून से ही मिला रही हूँ क्योंकि थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का ये गर्म है। तो जब ये अच्छी तरीके से मिल जाए ना, तब तक हमें इस भूरे को मिलाना है। कंटिन्यू इसे मैं इसी तरीके से मिलाती जा रही हूँ। देखिए, अब जब अच्छी तरीके से मिल गया और ये ठंडा भी हो गया तो फिर से इसे हाथ से अच्छी तरीके से अब मिलाएँगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से मिल जाएगा। अब मिलने के बाद ये देखिए, बिल्कुल इसका कलर भी कितनी अच्छी तरीके से निखर के आया है और ये बाहर की तरह लग रहा है ना बिल्कुल। अब इसका बिल्कुल एक डो जैसे हम लड्डू के शेप देते हैं ना, उस स्टेज को करेंगे। तो देखिए, हम इसे हाथ से अच्छी तरीके से मिलाते जाएँगे और इस तरीके से हम ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब थोड़ा सा इसका बैटर उठा के इस तरीके से गोल गोल शेप देंगे और इसे इस तरीके से हिलाएँगे तो बिल्कुल ये गोल शेप बनकर तैयार है। ये देखिए, सुपर टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार है। वैसे भी त्योहारों का ओकेज़न चालू हो चुका है तो आप किसी भी त्यौहार में बनाइए, बहुत ही टेस्टी ऊपर से ड्राई फ्रूट्स के साथ इसे गार्निश कर देंगे। तो इस रेसिपी को आप इस तरीके से एक बार घर पर ज़रूर बनाइए और इंजॉय कीजिए। देखिए मैं तोड़कर भी दिखा रही हूँ कितने सॉफ्ट बने हैं। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।